दोस्तों, आज की video में हम देखेंगे कि option chain जो होता है उसको कैसे एनालाइज करना है, किस तरीके से आप option chain की मदद से सपोर्ट और रेजिस्टेंस ढूंढ सकते हैं। अब इसके लिए मैंने यहाँ पे निफ्टी ट्रेडर डॉट इन ये वेबसाइट ओपन की है। आप एन ई सी के वेबसाइट पे भी ये सारी चीज़ें देख सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ Nifty trader dot in use करना, ताकि काफ़ी सारी चीज़ें मुझे यहाँ पे मिल जाती है। वेबसाइट को आप किसी भी ईमेल आईडी के ऊपर लॉगिन कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट लॉगिन है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, आप option chain में जाते हो तो यहाँ पे आपको सिंबल डालना होता है, जो भी स्टॉक की option chain या फिर इंडाइसेस की स्टॉक option chain आपको यहाँ पे एनालाइज करनी है तो वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे मैंने यहाँ पे निफ्टी सिलेक्ट की है, उसके बाद आपको यहाँ पे एक्सपायरी सिलेक्ट करनी होती है। उनतीस मार्च की एक्सपायरी मैंने सिलेक्ट की है। अब निफ्टी ट्रेडर में क्यों यूज़ करता हूँ, स्पॉट प्राइस आपको यहाँ पे डायरेक्टली मिल जाती है। पीसीआर का डेटा जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पुट कॉल रेशियो आपको यहाँ पे मिल जाता है, मैक्स पेन लेवल आपको दी जाती है और एक्सपेक्टेड रेंज कितनी हो सकती है आने वाली एक्सपायरी में, वो डेटा आपको यहाँ पे आसानी से दिखाई देता है, जो कि एनईसी के साइट के ऊपर आपको सारी चीज़ें कैलकुलेट करनी पड़ती हैं। अब option chain को एनालिसिस करने के लिए सबसे पहले अगर हम option chain को समझे तो लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे कॉल्स का डेटा और राइट साइड में आपको पुट्स का डेटा दिखाई देगा। अब इसकी मदद से आप different different strike price select कर सकते हो और उसका जो ओआई डेटा है यानी कि ओपन इंटरेस्ट का डेटा है उसे एनालाइज करके सपोर्ट कहाँ पे बन रहा है और रेजिस्टेंस कहाँ पे बन रहा है, ये एक टेंटेटिव आइडिया लगा सकते हो। थोड़ा नीचे जाएंगे हम। अब सबसे पहले तो निफ्टी का स्पॉट प्राइस हम देख लेते हैं। स्पॉट प्राइस चल रहा है सत्रह हज़ार छत्तीस का, तो उसके आसपास कहाँ पे सपोर्ट और कहाँ पे रेजिस्टेंस है ये थोड़ा हम देखेंगे। आपको अगर रेजिस्टेंस देखना है, रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो कॉल्स का आपको ओआई डेटा देखना होगा, कॉल की strike price का जो है उसका ओआई डेटा देखना होगा, और सपोर्ट की अगर बात करें तो पुट का जो strike price है उसका आपको ओआई डेटा थोड़ा सा देखना होगा। तो सत्रह हज़ार छत्तीस मार्केट चल रहा है, मतलब सत्रह हज़ार का जो कॉल है या फिर जो पुट है वो हम यहाँ पे मानते हैं कि एटीएम कॉल है। अब option chain में स्पॉट प्राइस अगर आपकी ज़्यादा है और strike price आपकी कम है तो वो strike price in the money होती है कॉल ऑप्शन में। और अगर आप यहाँ पे देखें स्पॉट प्राइस अगर कम है और strike price यहाँ पे ज़्यादा है, यानी कि सत्रह हज़ार छत्तीस हमारी स्पॉट प्राइस है और सत्रह हज़ार एक सौ का हम अगर strike price पकड़ते हैं तो पुट साइड में ये strike price in the money हो जाएगा, वही कॉल साइड में यही strike price out of the money हो जाएगा। तो in the money call option, in the money put option क्या होते हैं ये आपको वो आइडिया आ गया होगा। जो भी यहाँ पे अगर आप नॉर्मली देखना चाहते हैं तो जहाँ पे येलो बैकग्राउंड में जो कॉल ऑप्शन लिखे हैं वो सारे आईटीएम ऑप्शन है, यानी कि इन द मनी ऑप्शन है। और यहाँ पे थोड़ा नीचे आओगे तो पुट साइड में येलो बैकग्राउंड में जो पुट ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं वो इन द मनी ऑप्शन है, और बाकी व्हाइट बैकग्राउंड के ऊपर जो आपको यहाँ पे कॉल्स और पुट दिखाई दे रहे हैं वो सारे ओटीएम के ऑप्शन है, यानी कि आउट ऑफ द मनी के ऑप्शन है। तो बेसिकली ये option chain में सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब आप option chain का एनालिसिस किस तरीके से कर सकते हैं। जिस भी कॉल साइड में, कॉल साइड में जिस भी strike price का ओआई डेटा आपको ज़्यादा दिखाई दे रहा है, यानी कि यहाँ पे पर्टिकुलर ये तीन strike price में अगर यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँ सत्रह हज़ार एक सौ, सत्रह हज़ार दो सौ और सत्रह हज़ार तीन सौ, ये आउट ऑफ द मनी की कॉल ऑप्शंस strike price में यहाँ पे देख लूँ तो उनका ओआई मुझे ज़्यादा दिखाई दे रहा है। सबसे ज़्यादा किसका है? सत्रह हज़ार एक सौ का। आज मार्केट सत्रह हज़ार एक सौ के नीचे दिखाई दे रहा है। अगर हम यहाँ पे देखें तो सत्रह हज़ार एक सौ के नीचे मार्केट है, क्योंकि अभी स्पॉट प्राइस है सत्रह हज़ार छत्तीस। तो यहाँ पे रेजिस्टेंस किस strike price के ऊपर बन रहा है, सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग यहाँ पे किस strike price पे हो रही है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉल राइटिंग हो रही है सबसे ज़्यादा सत्रह हज़ार एक सौ के strike price के ऊपर। जब भी आप कोई भी strike price उठा लो, किसी भी स्टॉक की strike price उठा लो, बैंक निफ्टी, निफ्टी या कोई स्टॉक हो, टीसीएस, रिलायंस या फिर बीपीसीएल या एलटी जैसा, जिस भी strike price के ऊपर आपको कॉल में सबसे ज़्यादा ओआई अगर जिस strike price पे दिखता है तो वो strike price यानी कि वो लेवल जो है वो रेजिस्टेंस का काम करने वाली है। ये एक आइडिया आपको आ जाता है। तो मार्केट वहां तक जा सकता है लेकिन उसको क्रॉस करने में दिक्कत होगी, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पे कॉल राइट करके बैठे हैं, यानी कि इनका मानना यह है कि मार्केट यहाँ से ऊपर नहीं जाएगा, यहाँ से मार्केट नीचे ही जाएगा और पूरा का पूरा प्रीमियम जो है इनको खाने के लिए मिल जाएगा। तो ये रेजिस्टेंस का काम करता है। तो इसकी मदद से आप सपोर्ट रेजिस्टेंस ढूंढ सकते हो। अगर सत्रह एक सौ मान लो यहाँ पे क्रॉस हो जाता है, बहुत ज़्यादा बाइंग आती है और सत्रह एक सौ क्रॉस हो जाता है, तो नेक्स्ट लेवल आपको जिस strike price के ऊपर ओआई डेटा ज़्यादा है वो आपको नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल का काम करेगी। तो ये एनालिसिस करना आपके लिए बहुत आसान हो जाता है और इसकी मदद से आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग कर सकते हो। लेकिन स्ट्रैटेजी भी बनाना ज़रूरी है, सिर्फ इसको देख के नहीं कर सकते। काफ़ी सारी चीज़ें आपको एक साथ लानी पड़ती है, कॉम्बिनेशन करना पड़ता है और उसके बाद आपको ऑप्शन ट्रेडिंग करनी पड़ती है। अब ये तो हो गया रेजिस्टेंस का। अब सपोर्ट के लिए क्या करना है, सेम आपको स्ट्रेटेजी लगानी है। जिस भी strike price में सबसे ज़्यादा ओआई है पुट साइड में, वो आपके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे पुट राइटर्स का काम करेंगे, और जिनका मानना ये रहेगा कि मार्केट यहाँ से नीचे नहीं जाएगा तो हम ये पुट जो है वो सेल करके बैठेंगे। मतलब उनका मानना यह है कि मार्केट यहाँ से ऊपर ही जाएगा तो ये जो पूरा प्रीमियम है वो ज़ीरो हो जाएगा एक्सपायरी तक। इसीलिए ओआई डाटा जिस भी strike price के ऊपर पुट साइड में ज़्यादा है वो हमें यहाँ पे सपोर्ट का काम करता हुआ दिखाई देगा। तो बेसिकली यही सारी चीज़ें ऑप्शन एनालिसिस में हमें करनी होती है। इसके अलावा एक्सपायरी अलग-अलग सिलेक्ट करके आप क्या कर सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे एक्सपायरी सिलेक्ट करके सेम strike price के ऊपर कितना ओआई डेटा है उसका एक साथ कैलकुलेशन कर सकते हो और आप यहाँ पे देख सकते हो कि कहाँ पे सपोर्ट बन रहा है और कहाँ पे रेजिस्टेंस आपका यहाँ पे बन रहा है। तो option chain analysis इस तरीके से आप एक शुरुआत में कर सकते हो, एक टेंटेटिव आइडिया आपको आ जाएगा कि कौन से strike price के ऊपर यहाँ पे ज़्यादा ऑप्शन ओपन इंटरेस्ट है और कौन से strike price पे यहाँ पे कम ओपन इंटरेस्ट है। तो इसकी एक आइडिया आपको आ जाएगी। जैसे कि हमने यहाँ पे देखा कि सत्रह हज़ार की पुट के ऊपर दो लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा है और सत्रह हज़ार एक सौ पे के पुट के ऊपर एक लाख चालीस हज़ार, जो कि लेवल अब नीचे आ गया है। और उसके बाद अगर हम सबसे ज़्यादा ओ आई देखें तो सोलह आठ सौ के ऊपर एक लाख का ओ आई हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसका मतलब ये हो गया अगर सत्रह हज़ार ब्रेक होता है तो दो सौ पॉइंट ऐसे ही निकल जाएंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो ओ आई यहाँ पे दिखाई दे रहा है वो सोलह हज़ार आठ सौ की पुट के ऊपर दिखाई दे रहा है। तो ये एक आइडिया आपको आ जाता है कि कहाँ पे सपोर्ट बन रहा है, कहाँ पे कैश फ्लो आ रहा है, कहाँ पे जो राइटर्स कहाँ पे बैठे हैं, ये एक आइडिया आपको यहाँ पे इस option chain की एनालिसिस की मदद से आ जाता है और इसकी मदद से आप काफ़ी आसानी से सपोर्ट रेजिस्टेंस ढूंढ के ऑप्शन में ट्रेडिंग कर सकते हो। बाकी इस video में दोस्तों इतना ही। आपको I hope पता चल गया होगा कि ओपन इंटरेस्ट का एनालिसिस और option chain का एनालिसिस किस तरीके से करना है। video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। जो भी आपके कमेंट्स है वो मुझे आप पूछ सकते हो, मैं सबके आंसर देने के लिए यहाँ पे तैयार हूँ। धन्यवाद।